Good morning students, welcome to your next class. और आज का जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल दिया हुआ है। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होता है, एक क्वाड्रिलेटरल होता है जिसके चारों साइड्स है ना सर्कल से टच होती है। तो <coughs> यहाँ पर दिया हुआ है A B is equals to C D, मतलब ये वाली साइड और ये वाली साइड इक्वल है, ठीक है। तो हमें प्रूव, प्रूव करना है A C is equals to B D, मतलब इसके डायगोनल्स भी इक्वल हैं। तो ऐसा नॉर्मल केस में होना पॉसिबल नहीं है कि अगर दो साइड्स इक्वल हो तो डायगोनल्स भी इक्वल हो। तो हमें क्या करना है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल इसलिए दिया है। तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का मतलब क्या है यहाँ पर, मैंने आपको बताया था since A B is equals to C D, sorry A B is A B is equals to C D, A B और सी डी लाइन्स इक्वल हैं, तो इनके कॉरस्पॉन्डिंग जो आर्क्स बने हुए हैं, ये देखो ए बी वाला आर्क और सी डी वाला arc, therefore arc A B is equals to arc C D, ये दोनों भी आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। अब क्या होगा, हमें क्या करना है, आर्क बी सी दोनों में ऐड कर देना है, arc A B plus arc B C is equals to arc C D plus arc B C, ठीक है। हम किसी भी एक इक्वेशन में दोनों साइड सेम चीज जोड़ सकते हैं, कोई भी अपने पास रोक टोक नहीं है। तो देखिए जैसे ही आप ए बी में बी सी जोड़ेंगे तो आपके पास आ जाएगा A C, arc A C is equals to D C में अगर आप बी सी जोड़ेंगे तो आपके पास आ जाएगा आर्क बी डी। तो कुल मिला के हमें क्या पता चला, ये पूरा बन गया, देखो यहां से यहां तक ये पूरा आर्क ए सी। तो आर्क ए सी मतलब कॉर्ड ए सी की बात कर रहे हैं अपन, A C is equals to B D, ये प्रूव करना था। आपको लग रहा होगा कि या तो हमें समझ में नहीं आया या फिर कुछ और गड़बड़ है। बेटा आपको समझ में भी आ गया और कुछ गड़बड़ भी नहीं है, क्वेश्चन ही इजी है, ठीक है। तो इतना मत सोचिए, ठीक है। अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, देख लीजिए आप इसको एक बार।
If two chords of a circle intersect each other at the, then prove that their segment of one chord is equal to corresponding segment of other chord. बेटा ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, पहले लगा लो इसको, थोड़ा बड़ा बनाते हैं इसको। ये दो इक्वल कॉर्ड्स हैं, ठीक है, ए बी सी डी, ठीक है, ए बी सी डी दो कॉर्ड्स हैं। यहाँ पर मान लीजिए कोई पॉइंट है जहाँ पर ये इंटरसेक्ट कर रही है ई पर, तो हमें प्रूव करना है, सॉरी फॉर द इंटरप्शंस, तो हमें प्रूव करना है कि A E chord B E chord, sorry A E part C E part के बराबर है, डी पार्ट बी पार्ट के बराबर है। मतलब दो कॉर्ड्स इंटरसेक्ट करती है ना, तो एक तरफ छोटा पार्ट रह जाता है, एक तरफ बड़ा पार्ट रह जाता है। तो हमें प्रूव करना है कि इसका छोटा पार्ट इसके छोटे पार्ट के बराबर है और इसका बड़ा पार्ट इसके बड़े पार्ट के बराबर है। तो हमें गिवन है, given is A B is equals to C D. To prove में है, टू प्रूव में अपन को लिखना है A E is equals to C E और B E is equals to D E. ये प्रूव करना है अपन को, ठीक है। ये बड़ा पार्ट बड़े पार्ट के बराबर, छोटा पार्ट छोटे पार्ट के बराबर है। तो इसके लिए अपन क्या करेंगे कि सेंटर मान लीजिए सेंटर है ओ, सेंटर से अपन को दो परपेंडिकुलर बनाने हैं। मुझे पता है आपको फिगर नहीं दिख रहा, मैं आपको थोड़ा जूम कर देता हूँ। ये अपन को कंस्ट्रक्शन करना है, ठीक है। तो और यहाँ पर इसको नाम दे दीजिए, ठीक है, एम और एन, ठीक है। तो इन ट्राइंगल, इन दोनों ट्राइंगल्स का नाम दीजिए O M E and O N E, triangle O N E. First O M is equals to O N, equal chords have equal distance from the center.
बताया था ना, कॉर्ड्स बराबर है तो उनका सेंटर से डिस्टेंस भी बराबर होगा। Angle M is equals to angle N is equals to 90 degree by construction. ठीक है, third O E is equals to O E common. Triangle O M E is congruent to triangle O N E by R H S. तसल्ली से देख लीजिए, आपके पास फिगर है इसका, इसको पॉज करके देख लीजिए फिगर को और ये कॉन्ग्रुएंसी को देख लीजिए। तो इसके चलते मैं कह सकता हूं इस ट्राइंगल का M E, M E is equals to N E है बाय ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ तक अपन ने प्रूव कर दिया। ठीक है, इक्वेशन नंबर अपन मिल गई अपन को। अब अपन को क्या करना है, देखिए बहुत ध्यान से देखिएगा, ये परपेंडिकुलर है, since O M perpendicular to A B and O N is perpendicular to C D, therefore पहली चीज तो मैं कह सकता हूँ A M is equals to B M, second equation, and C N is equals to N D. ये मैंने क्या किया, मैंने बताया था अगर कॉर्ड्स इक्वल हैं, सॉरी कॉर्ड्स इक्वल हैं दोनों, ठीक है, और उनके जो हाफ पार्ट्स हैं मतलब वो भी इक्वल हैं, ये परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर क्या करता है, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। तो अब देखिए क्या करना अपन को, थोड़ा सा यहाँ पर एक इक्वेशन और आएगी, A B is equals to C D given, ये आपको गिवन है, ठीक है। तो इक्वेशन नंबर फोर्थ हो गई है। तो ध्यान से देखिए, ये लिखने में कुछ और और समझाने में कुछ और। A M is equals to C N और B M is equals to N D. ऐसे समझ में नहीं आएगा तो ऐसे समझ में आएगा। ये दो कॉर्ड्स है, मैंने इनको दोनों को अलग अलग बना दिया, ए बी सी डी दोनों बराबर है, ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है और ये इसके बराबर है, हाफ हाफ। तो एक आपस में भी तो बराबर होंगे कि नहीं होंगे? कहने का मतलब अगर दो कॉर्ड्स इक्वल हैं और उन, उनके हाफ कर दिया अपन ने, मतलब कॉर्ड्स टेन टेन सेंटीमीटर की है, तो उनके कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स भी तो इक्वल होंगे। कहने का मतलब इस कॉर्ड का ये लोअर हाफ, इसका ये लोअर हाफ बराबर, और इसका ये लोअर हाफ और इसका ये लोअर हाफ एन डी, ये दोनों भी क्या होंगे आपस में बराबर, ठीक है। तो अपन को जो प्रूव करना था उसके लिए क्या करेंगे अपन, इनको नाम दे दो फाइव और सिक्स, ठीक है। तो अपन कह सकते हैं add equation first and A M, first and fifth, add first and fifth, A M plus M E is equals to C N plus N E. तो देखिए M A M plus M E कितना हो जाएगा, A is equals to A is equals to C. ये आपकी पहली चीज जो आपको प्रूव करनी थी आ गई, तो इसको बॉक्स में डाल देना, ये प्रूव हो गई, ठीक है। जो आपको दूसरी चीज लिखनी है उसको प्रूव करेंगे। इक्वेशन फर्स्ट में, फर्स्ट को सिक्स में से माइनस कर देंगे, subtract equation first from six करके देखते हैं। B M minus M E is equals to N D minus N E. B M कहाँ है, ये रहा बी एम, इसमें से एम ई माइनस करो तो क्या हो जाएगा, B E plus D E.
बेटा अब तो ये बात हो गई इस क्वेश्चन की, ठीक है, ये भी प्रूव हो गया, इसको भी बॉक्स में डाल दो। अब है ना बच्चे थोड़ा सा ये क्वेश्चन लेंदी है और इम्पोर्टेंट है, तो थोड़ा सा है ना ऐसे हिचकिचा से रहे कि सर थोड़ा सा ना डिफिकल्ट क्वेश्चन है and this and that. So I want to tell you only one thing कि आप है ना जो इसके एम ई एन डी ये जो नाम है ना, इनको पढ़ो ठीक से कि ये कहाँ है। पहले पढ़ो एम ई इधर लिखा है तो इसमें एम ई कहाँ है, इसमें बी इधर लिखा है तो इसमें बी कहाँ है। जैसे जैसे आप स्टेप्स के साथ उसको पढ़ोगे ना, थोड़ा सा यार पाँच मिनट लगेंगे, लेकिन आपको एक बार क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा ना, तो हो सकता है आप और भी इजी तरीके से अपने तरीके से कर सको। मतलब एक दो लाइन मिस, एक दो लाइन और कम करके इजी कर दो, ठीक है, तो ये बहुत ईजीली हो जाएगा। बस वही बात है कि आपको है ना यहाँ पे मान लीजिए सेवेंटी परसेंट समझ में आया कि थोड़ा क्वेश्चन ऐसा ही है, आपको खुद को भी मेहनत करनी पड़ेगी, तो आप इसे डरिए मत, फोबिया मत क्रिएट कीजिए, बस मैं इतने रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे, ठीक है। बहुत ईजी क्वेश्चन है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ चुका in board examination. Okay, question eleven, prove that the line segment joining, नहीं नहीं ये क्वेश्चन नहीं है आप, आपके लायक। तो यहाँ पर अपन एक थ्योरम करने जा रहे हैं आज। थ्योरम है angle made by any chord या फिर arc at centre is twice the angle made by it at any part of circle, ठीक है। अब बेटा अब थोड़े से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टार्ट हो गए अपने, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मान लीजिए आपके पास एक, नहीं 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 ऐसे नहीं समझाऊँगा, ऐसे समझाऊँगा, ए और बी थ्योरम का मतलब समझा रहा हूँ, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है बच्चों आपका, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ए बी एक कॉर्ड है, एक कॉर्ड और एक आर्क में फर्क क्या होता है? कॉर्ड भी दो पॉइंट से बनती है और आर्क भी दो पॉइंट से बनता है। तो इसको ए बी आर्क बोल लो कि ए बी कॉर्ड बोल लो, ठीक है, कुछ फर्क नहीं पड़ता। ये थ्योरम दोनों पे अप्लाई होता है और सेम अप्लाई होता है, रत्ती भर का भी फर्क नहीं है। अब देखो यहाँ से मैं एक एंगल बनाता हूँ, मतलब इन दोनों पॉइंट से दो लाइनें खींचता हूँ सेंटर पे, तो एक एंगल बन गया। इस एंगल का नाम है एंगल ए ओ बी, ठीक है, एंगल ए ओ बी। अब आप मेरे को कहीं पे भी बोल दीजिए सर एक और एंगल बना दो, लेकिन वो सर्कल पे होना चाहिए, सेंटर पे नहीं होना चाहिए। तो एक एंगल तो अपन ने सेंटर पे बना दिया, सेंटर पे एक से ज्यादा एंगल नहीं बन सकता, ठीक है। मैंने एक यहाँ पर कहीं पे भी एक पॉइंट लगा दिया सी, तो इसको सी से जोड़ो भाई, तो एंगल ए सी बन गया, एंगल ए सी भी बन गया। तो एंगल ए सी बी इसका हाफ होगा, या फिर कह सकते हैं ये वाला एंगल इसका ट्वाइस होगा। So angle at the centre is always twice the angle at made at any part of the circle. ये रूल है। ये एंगल अपन यहाँ बनाते, यहाँ बनाते, यहाँ बनाते, यहाँ बनाते, यहाँ बनाते, कहीं पे भी बनाते, ये एंगल हमेशा क्या होते, इक्वल होते, ठीक है। तो यहाँ पर अपन इसका प्रूफ कर सकते हैं और प्रूफ अभी उठा लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इस सिर्फ इसी थ्योरम का प्रूफ है आपके पास बुक में, बाकी थ्योरम्स का प्रूफ नहीं है। जो मैंने मिटाया आपको नहीं मिटाना है, मेरे को स्पेस की कमी थी इसलिए मैंने मिटाया, उसको लिखे रहने दीजिए। मैं यहाँ पे फिगर फिर से बना रहा हूँ, ए बी, यहाँ पर अगर मैं इतना करके छोड़ दूँ तो भी चलेगा, ठीक है। सी, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा, एक लाइन खींचेंगे अपन, कहाँ से, सी से लेकर ओ को क्रॉस करती हुई, ठीक है। इसको कॉर्ड भी बना सकते हो, इसको आर्क भी बना सकते हो, आपकी मर्जी है, this is your choice. We need to prove that angle AOB is twice the angle ACB. देखने में बड़ा वो है, बट इतना इजी थ्योरम है ना जिसकी हद नहीं है। तो बेटा इसमें करना क्या है अपन को, आपको पता है ये ट्रायंगल है, ये पूरा ट्राइंगल है, एक दो ट्राइंगल में बट गए। ये ये जो ओ ए है, ओ से लेकर ए तक का डिस्टेंस है, रेडियस है, और ओ से लेकर सी तक का डिस्टेंस है, ये भी रेडियस है। समझ रहे हो? ये ऐसा ट्राइंगल है और ट्राइंगल में दोनों लाइंस बराबर है, तो दोनों लाइंस बराबर है तो उनके सामने वाले एंगल्स भी बराबर होंगे, अपन ने रूल पढ़ा हुआ है पहले, ठीक है। तो देखो since O A is equals to O C, reason दे दोगे रेडियाई ऑफ सेम सर्कल, मतलब एक ही सर्कल के दो रेडियस है तो ये दोनों इक्वल है, तो इक्वल है तो एंगल ओ ए सी लिख देंगे, लेट एंगल ओ ए सी मतलब इस एंगल की बात कर रहे हैं, equal to angle O C A is equals to X. Reason दोगे angle opposite to equal sides, equal sides के अपोजिट एंगल भी क्या होते हैं, इक्वल, और इन दोनों को मान लीजिए आप एक्स, क्योंकि दोनों बराबर है तो दोनों को एक्स मान लो, क्या जा रहा है आपका। ये देख लो, जूम करके दिखाता हूँ थोड़ा सा, इन दोनों को एक्स मान लीजिए, मान लिया मैंने, है ना। तो इसी तरीके से क्या करूँगा मैं, लिखूँगा similarly angle O B C is equals to angle O C B is equals to Y, इसको वाई मान लो, ठीक है। ये एंगल एक्स हो गया, एंगल वाई हो गया, ठीक है। अब देखो आपको एक प्रॉपर्टी याद होगी, ये एक ट्राइंगल है, ये इससे एक बाहर एंगल निकल रहा है, तो exterior angle is equals to sum of interior opposite angle, याद है? बाहर वाला जो एंगल होता है अंदर वाले दो एंगल्स के सम के बराबर होता है। तो अपन यहाँ पे कह सकते हैं पहला पॉइंट एंगल ए ओ, इसको नाम दे दो डी, इस रे को नाम दे दो D, angle A O D is equals to angle, sorry is equals to X plus X, यहाँ पे लिख दो एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी। तो एंगल ए ओ डी हो जाएगा टू एक्स, ये इक्वेशन फर्स्ट आ गई। इसी तरीके से एंगल बी ओ डी हो जाएगा यहाँ पे आप लिख दो, मैंने एक चीज मिस कर दी, similarly, similarly angle BOD is equals to two Y. Second, add equation first and second, add equation first and second, angle AOD plus angle BOD is equals to two x plus two Y. Angle AOD plus angle BOD, angle AOD और बीओडी मिलके क्या बना रहे हैं पूरा angle, angle AOB, angle AOB is equals to two common x plus Y. ठीक है, तो angle AOB twice of x plus Y की वैल्यू कितनी है देखो बच्चों, एंगल एसीबी के बराबर, एंगल एसीबी। ठीक है, तो ये आपका थ्योरम है। ठीक है, so student that's all for today's class. ये थ्योरम आपका हो जाएगा, उसके बाद अपन कल ज़्यादा क्वेश्चंस कवर अप करेंगे, क्योंकि क्वेश्चंस इस थ्योरम के बाद अपन डायरेक्टली कर पाएँगे, समझ रहे हैं आप लोग। इसके बाद काफ़ी ज़्यादा कंसेप्ट क्लियर हो जाएँगे। एक दो थ्योरम और है जो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। Okay, so will meet in next class. Thank you and have a nice day.